हेलो फ्रेंड, एक बार फिर आपका स्वागत है Kanchan Life Line चैनल पर। आज हम वीडियो पर glimstar M1 tablet के बारे में बात करते हैं। यह मैनकाइंड कंपनी द्वारा निर्मित है और इसमें ग्लिमेपिराइड और मेटफॉर्मिन सामग्री शामिल है। यह दवा anti-diabetic ड्रग के नाम से जाने जाने वाली दवाओं की श्रेणी से संबंधित है। यह दो दवाओं का एक कॉम्बिनेशन है और इसका उपयोग वयस्कों में type 2 diabetes mellitus के इलाज के लिए किया जाता है। यह Diabetes के लोगों में Bloodsugar के स्तर को नियंत्रित करने में मदद करता है। glimstar M1 tablet खाने के साथ लेना चाहिए और अधिकतम लाभ प्राप्त करने के लिए इसे हर रोज़ एक नियमित रूप से एक ही समय पर लेना चाहिए। और डॉक्टर यह निर्णय लेते हैं कि आपके लिए कौन सी खुराक सबसे अच्छी है और यह समय-समय पर बदल सकती है, इस अनुसार कि यह आपके खून में शुगर के स्तर के अनुसार कैसे काम कर रही है। अगर आप अच्छा महसूस कर रहे हैं या आपके Bloodsugar का स्तर नियंत्रित है तो भी इस दवा का सेवन करते रहें। अगर आप इसे डॉक्टर से परामर्श किए बिना बंद करते हैं तो आपके Bloodsugar का स्तर बढ़ सकता है और किडनी का नुकसान, अंधापन, नसों से संबंधित समस्याएं और अंगों को खोने का जोखिम रहता है। याद रखें कि यह दवा इलाज का केवल एक हिस्सा है, जिससे डॉक्टर द्वारा दी गई सलाह के अनुसार स्वस्थ आहार और नियमित व्यायाम भी शामिल होना चाहिए। और आपकी जीवन शैली Diabetes को नियंत्रित करने में एक बड़ी भूमिका निभाती है। इस दवा के कुछ सामान्य साइड इफ़ेक्ट में ब्लड ग्लूकोज स्तर में गिरावट है और सुनिश्चित करें कि आप लो ब्लड ग्लूकोज लेवल के लक्षणों जैसे कि पसीना आना, चक्कर आना, सिर दर्द और कपकपी को पहचानते हैं और इससे निपटना जानते हैं। इसकी रोकथाम के लिए हमेशा नियमित रूप से भोजन करना और ग्लूकोज का तेज़ी से काम करने वाला स्रोत जैसे कि शुगर वाले खाद्य पदार्थ या फलों का जूस अपने साथ रखना ज़रूरी है। साथ ही शराब पीने से आपका Bloodsugar के स्तर में कमी का जोखिम बढ़ सकता है, इसलिए इससे बचना चाहिए। और इस दवा को लेने से पहले अगर आपको कभी हृदय रोग था तो डॉक्टर को ज़रूर बताएं, यह उपयुक्त नहीं हो सकता है। साथ ही गर्भवती या स्तनपान कराने वाली महिलाओं को इसे लेने से पहले डॉक्टर से परामर्श करना चाहिए। आपके Bloodsugar लेवल की नियमित रूप से जांच होनी चाहिए और डॉक्टर आपके ब्लड सेल काउंट और लीवर फंक्शन की निगरानी के लिए ब्लड टेस्ट की सलाह भी दे सकते हैं। तो फ्रेंड, इस तरह से Glimstar M1 tablet type 2 diabetes mellitus का इलाज के लिए सलाह दी जाती है।
और चूँकि यह दवा केवल type 2 मधुमेह के इलाज के लिए उपयोग की जाती है, इसलिए इस दवा को टाइप वन मधुमेह में उपयोग नहीं करनी चाहिए। साथ ही गुर्दे की बीमारी वाले रोगियों के लिए यह दवा उपयोग करने की सलाह नहीं दी जाती है। साथ ही गर्भावस्था के दौरान इस टैबलेट का उपयोग करना भी सुरक्षित नहीं है। इसके लिए आपको डॉक्टर से परामर्श ज़रूर करनी चाहिए।